thalapathy Vijay की हमेशा से ही मूवीज़ को लोगों द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्यार मिला, चाहे वो हिंदी ऑडियंस हो, चाहे वो तमिल ऑडियंस हो, हर किसी लोगों को जो thalapathy Vijay की मूवीज़ हो वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आती हैं। हिंदी बेल्ट के अंदर अभी तक thalapathy Vijay की काफ़ी सारी मूवीज़ रिलीज हो चुकी हैं, लाइक मास्टर, वारिसू, बीस्ट, बट इन्होंने हिंदी बेल्ट के अंदर डिसेंट सी कलेक्शन करी थी बिकॉज इनका प्रमोशन अच्छे लेवल के ऊपर नहीं हुआ था। बट इस बार thalapathy Vijay आ रही है अपनी काफ़ी सारी मूवीज़ को लेकर, जो कि बॉक्स ऑफिस के ऊपर बहुत बड़े बड़े रिकॉर्ड बना सकती है एंड बहुत बड़े रिकॉर्ड तोड़ेंगी भी। सो अगर आप लोग thalapathy Vijay के फैन हैं एंड आप लोगों को उनकी मूवीज देखना पसंद आता है, देन मेक श्योर इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख ले, बिकॉज इस वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों के लिए एक बेहतरीन सी लिस्ट बना दी है इन सभी मूवीज की। सो गाइस, इस वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबा लें लेटेस्ट नोटिफिकेशंस के लिए। चलिए गाइस, बढ़ते हैं हमारी इस कमाल की वीडियो की तरफ। बात करो लिस्ट की सबसे पहली मूवी की, तो वो होने वाली है leo, जो कि रिलीज हो चुकी है। एक एक्शन क्राइम ड्रामा मूवी होने जा रही है, जिस मूवी के हमें लीड के अंदर दिखने जा रहे हैं thalapathy Vijay, संजय दत्त, त्रिशा कृष्णन, अर्जुन सरजा जैसे काफ़ी बेहतरीन एक्टर। और इस मूवी को डायरेक्ट करा है लोकेश कनकराज ने एंड ये मूवी कनेक्ट हो चुकी है एलसीयू से, यानी कि लोकेश कनकराज यूनिवर्स से। अगर आप लोगों ने ये लोकेश कनकराज की पहली मूवीज यानी कि कैथी और विक्रम नहीं देखी है, इस मूवी को देखने से पहले आप लोगों को उस मूवी को देखना पड़ेगा। इस साल की सबसे हाईएस्ट ग्रॉसिंग मूवी बन चुकी है। इस मूवी ने jawan मूवी का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है, तो मतलब की है कि इस मूवी को लोगों द्वारा काफी ज्यादा प्यार मिल रहा है। इसी वजह से लोग अब एक्साइटेड है इस मूवी के ott release के लिए। सो मैं आप लोगों को बता दूं कि इस मूवी का ott release Netflix पर होगा एंड अगर आप लोग इस मूवी को नेटफ्लिक्स पर देखना चाहते हैं तो आप लोगों को ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा। आप लोगों को सिर्फ एक महीने का वेट करना है, यानी कि आप लोगों को ये मूवी 19 नवंबर को नेटफ्लिक्स के ऊपर देखने को मिल जाएगी। चलिए बात करते हैं लिस्ट की अगली मूवी के बारे में, जो कि होने वाली है thalapathy 68, जो कि एक upcoming action family drama movie होने जा रही है, जिस मूवी को डायरेक्ट करने वाली है वेंकट प्रभु। एंड बात करें इस मूवी की स्टार कास्ट की, तो इस मूवी की स्टार कास्ट के अंदर हमें दिखने जा रहे हैं thalapathy Vijay के साथ प्रभु देवा, तमन्ना भाटिया एंड कीर्ति सुरेश जैसे काफी बड़े बड़े एक्टर्स। एंड इस मूवी को डायरेक्ट करने वाले हैं वेंकट प्रभु। एंड इस मूवी के अंदर हमें thalapathy Vijay एक फैमिली मैन के किरदार के अंदर देखने को मिलेंगे। वो अपनी फैमिली के लिए जो है बहुत तगड़ी लड़ाई लड़ेंगे एंड कैसे अपनी फैमिली को बचाते हैं, ये सब आप लोगों को इस मूवी के अंदर देखने को मिलेगा। इस मूवी की शूटिंग को सितंबर 2023 के अंदर शुरू कर दिया जाना था, बट leo मूवी की शूटिंग के चलते इस मूवी को थोड़ा सा डिले कर दिया गया है। एंड अब इस मूवी की जो शूटिंग है वो नवंबर 2023 में शुरू होगी। एंड अब आप लोगों को ये मूवी जो है 2024 के अंदर देखने को मिलेगी पैन इंडिया लेवल के ऊपर। जी हाँ, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना, आप लोगों को ये मूवी हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा भाषा के अंदर 2024 में देखने को मिल जाएगी। सो बात करता हूँ लिस्ट की अगली मूवी के बारे में, जो कि होने वाली है thalapathy 69, जो कि एक upcoming एक्शन थ्रिलर मूवी होने जा रही है। एंड जिस मूवी को डायरेक्ट करने वाले हैं नन अदर देन एटली, जिन्होंने कि इससे पहले thalapathy Vijay के साथ बिजिल, मार्शल जैसी काफी बेहतरीन मूवीज बनाई हुई हैं। एंड इन दोनों का कॉम्बो अल्टीमेटली बॉक्स ऑफिस के ऊपर तबाही लेकर आता है, इस बात की फुल ऑन गारंटी है। एंड आप लोग इससे अंदाजा ये भी लगा सकते हैं कि ये मूवी भी कितनी बड़ी ब्लॉकबस्टर होने वाली है। एंड हाल ही में ही एटली ने jawan जैसी मूवी दी है, जो कि बॉक्स ऑफिस के ऊपर 1100 करोड़ से भी ज्यादा की कमाई कर चुकी है। तो आप लोग इस मूवी से क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, आप लोगों को पता ही रहेगा।
बात करूँ इस मूवी की release date की तो इस मूवी की जो शूटिंग है वो 2024 के एंड तक शुरू होगी because एटली अभी अल्लू अर्जुन की मूवी के साथ बिजी है एंड वहीं पर thalapathy विजय भी अपनी thalapathy 68 के अंदर बिजी है। जैसे ही वहां से फ्री होंगे इस मूवी की शूटिंग शुरू हो जाएगी एंड आप लोगों को ये मूवी 2025 के अंदर देखने को मिल जाएगी पैन इंडिया लेवल के ऊपर हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा भाषा के अंदर। सो बात करूँ अगली मूवी की जो कि एक अनटाइटल मूवी होने वाली है, जिस मूवी को डायरेक्ट करने वाले हैं वामसी जी ने कि इससे पहले thalapathy विजय सर के साथ वारिसु जैसी काफ़ी बेहतरीन मूवी दी हुई है जो कि फैमिली ऑडियंस को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई थी। उस मूवी के अंदर एक्शन, इमोशन सब कुछ भर भर कर मिला था एंड यही कोलैबोरेशन फिर से मिलकर आ रही है जिसके अंदर फिर से हमें thalapathy विजय जो है वामसी के एक मूवी के अंदर देखने को मिलेंगे। एंड सबसे ज़्यादा खुशखबरी की बात यह है कि आप लोगों को ये मूवी 2024 के अंदर ही देखने को मिल जाएगी। जी हाँ, इस मूवी की शूटिंग जो समर में स्टार्ट होगी एंड छह महीने में इस मूवी की शूटिंग कंप्लीट होकर आप लोगों को ये मूवी 2024 के अंदर ही देखने को मिल जाएगी। एंड इस मूवी को प्रोड्यूस दिल राजू करेंगे जिन्होंने वारिसु मूवी को भी प्रोड्यूस करा था। सो मतलब आप लोगों को ये मूवी पैन इंडिया लेवल के ऊपर देखने को मिलेगी। ये मूवी हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा भाषा के अंदर इंडियन थिएटर्स में 2024 समर में देखने को मिल जाएगी। सो बात करो अगली मूवी की जो कि होने वाली है गरुड़ा, जो कि एक अपकमिंग एक्शन थ्रिलर मूवी होने जा रही है, जिस मूवी को डायरेक्ट करने वाले हैं वेट्री मारन, जिन्होंने कि इससे पहले असुरन जैसी काफ़ी बेहतरीन मूवी दी हुई है। अगर आप लोगों ने धनुष की वो असुरन मूवी देखी है तो आप लोगों को पता होगा कि वेट्री मारन कैसी बेहतरीन मूवीज बनाते हैं। तो उसी प्रकार से इस मूवी के अंदर हमें thalapathy विजय एक फार्मर के किरदार के अंदर देखने को मिलेंगे एंड फार्मर की लाइफ के अंदर हो रहे स्ट्रगल एंड क्यों जो फार्मर है वो सुसाइड कर रहे हैं एंड कैसे जो है उन फार्मर्स की मदद करते हैं thalapathy विजय, ये सब आप लोगों को इस मूवी के अंदर देखने को मिलेगा। ये मूवी एक हार्ट हिटिंग मूवी होने वाली है एंड वेट्री मारन अपनी ऐसी मूवीज बनाने के लिए काफी ज्यादा फेमस है। आप लोगों को इस मूवी की जो शूटिंग है वो 2024 में देखने को मिलेगी। सो अल्टीमेटली आप लोगों को ये मूवी 2025 के अंदर रिलीज होती हुई दिख जाएगी पैन इंडिया लेवल के ऊपर, यानी कि आप लोगों को ये मूवी हिंदी, तमिल, तेलुगु भाषा के अंदर देखने को मिल जाएगी 2025 में। बात करता हूँ इसकी आखिरी मूवी के बारे में जो कि होने वाली है विक्रम 3, जो कि एक अपकमिंग एक्शन थ्रिलर मूवी होने जा रही है एंड इस मूवी को none other than Lokesh Kanagaraj ji direct करेंगे एंड ये मूवी होने वाली है एक बहुत ही बड़े लेवल की मूवी, बिकॉज इस मूवी की जो स्टार कास्ट है वो अपने आप में ही काफ़ी ज़्यादा बड़ी होगी एंड ऐसी मूवी मुझे नहीं लगता कि अभी तक रिलीज हुई होगी जिस मूवी के अंदर आप लोगों को कार्ति, thalapathy विजय, सूर्या, फहद फासिल, कमल हसन जैसे काफ़ी बड़े बड़े एक्टर एक साथ दिखने वाले हैं एक ही स्क्रीन के ऊपर। एंड ये मूवी एलसीयू का पार्ट होने वाली है। बट इससे पहले लोकेश कनगराज रजनीकांत सर के साथ एक मूवी बनाएंगे, देन उसके बाद वो आएंगे कैथी 2 के ऊपर एंड देन एक रोलेक्स का भी स्पिन ऑफ बनने वाला है। उसके बाद जाकर एंड में हमें ये एलसीयू की सबसे बड़ी मूवी देखने को मिलेगी जिसके अंदर की हमें अवेंजर लेवल का एक्शन पूरा संग्राम देखने को मिलेगा। एंड ये मूवी अपने आप में ही काफ़ी बड़ी तबाही होने वाली है। बट इस मूवी के लिए आप लोगों को थोड़ा ज़्यादा वेट करना पड़ेगा बिकॉज इस मूवी की शूटिंग होने में भी बहुत ज़्यादा टाइम है। ये मूवी अभी बहुत ही ज़्यादा अर्ली स्टेजेस पर है, बट जब भी ये मूवी आएगी आप लोगों को ये भी पैन इंडिया लेवल के ऊपर देखने को मिलेगी। जी हाँ, आप लोगों को ये मूवी हिंदी, तमिल, तेलुगु के अंदर देखने को मिल जाएगी।
जैसे ही मूवीज की कोई भी अपडेट आती है हम आप लोगों को जरूर शेयर कर देंगे। तो यहीं पर इस वीडियो का अंत होता है। होप्स आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है देन मेक श्योर वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस के लिए। चलिए गाइस मैं चलता हूँ एंड फिर लौटूंगा एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।